चलिए लेक्चर को continue करते हैं CBSC Class 12 Mathematics का Chapter No.1 Relations and Functions की Exercise 1.1 का Question No.10 लगाएंगे और इससे पहले के जितने भी Questions हैं आप वो CBSC Class 12 Mathematics का फोल्डर New NCRT में जाईए आप सारे NCRT के सलूशन आपको प्रोवाइड किये गए हैं 1, 2, जितने भी chapters हैं आपके Mathematics के सारे chapters के solution उसके अंदर आपको प्रोवाइड के जाएंगे और जरुवत नहीं है आपको इदर दर भटकने की APT अड़ा के साथ बने रहा है चैनल को सब्सक्राइब करें, बैल आइकन को दबाएं जिससे आपको प्रोपर नोटिफिकेशन मिलता रहा है आप देखिए question number 10, generally school में teachers लोग इसको नहीं कराते हैं लेकिन मेरे साब से ये question बहुत ही अच्छा है, board purpose से नहीं, board में तो ये नहीं आने वाला है लेकिन आपके concept को clear करने के लिए ये question बहुत ही ऐसा वली कि इतना important है कि आपके सारे concept with chapter के इसी example से आपके clear हो जाएंगे इस question number 10 से, देखिए क्या है, इसके अंदर अपने को screen पे भी लगा रखा है, कि आपको example बताना है और इसके अंदर पांच पार्ट है, है ना, पहला क्या है, आपके एक ऐसे relation बताना है, जो क्या होना चाहिए, symmetric होना चाहिए, इदर लिख देता हूँ मैं, symmetric होना चाहिए, लेकिन, but neither reflexive nor transitive, अब बोन ना तो reflexive हो ना ही transitive हो, यह case बताना है अपने को first part में, clear, अब अपने को ऐसा relation बताना है, जो क्या हो, symmetric हो, लेकिन reflexive और transitive नहीं होना चाहिए, reflexive भी नहीं होना चाहिए, transitive भी नहीं होना चाहिए, यह आपकी च्वाइस है, कोई साथ लेके आपory कर सकते हैं तो मैं काम करता हूं मैं सिंपल सा साइट ले लेता हूं कि let a equal to one two three clear और इससे बनने वाले जितनी भी possibilities है relation की बू में बना लेता हूं that is a cross a Cartesian product one two three का Cartesian product किसके साथ one two three के साथ तो बताइए क्या क्या बनेगा one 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 two one three two one two two three three one three two three two three three two three right ये सारी possibilities हैं अब इसमें से मुझे ऐसे relation form करना है कि first part में symmetric होना चाहिए वो क्या होना चाहिए symmetric का मतलब क्या होता है यह अगर आपको clear होगा तब यह आप example ले सकते हो इसलिए यह question दिया गया है ताकि आपको सारी चीज़े clear होना चाहिए तो symmetric का मतलब यह है कि आप जो भी यहां पर element लेंगे उनके inverse में चाहिए जैसे for example अगर मैं 12 ले लूँ तो यहां पर क्या होना चाहिए चलिए पहले में इतना ले ले तो अब यह क्या नहीं होना चाहिए reflexive नहीं होना चाहिए reflexive का मतलब इनके doublate नहीं होना चाहिए कोई एक doublate नहीं होना चाहिए तो यहां पर है और 1, 2 है तो 2, 2 नहीं होना चाहिए अब दिखो यहाँ पर भी थोड़ा सोचिए कि आप लोग यूनि डारेक्शन सोचते हैं कहने का मतलब यहाँ से चलना है स्टार्ट करते हैं 1, 2 है 2, 1 है तो 1, 1 नहीं आप 2, 1 है 1 से सोचना है स्टार्ट करेंगे आप नहीं उल्टा भी सो जो 2, 1 है तो 1 से इधर भी तो आ सकते हैं 2, 1 है और 1, 2 है तो 2, 2 नहीं होना चाहिए तो नहीं है 2, 2 क्योंकि मुझे ट्रांसिटिव यहाँ पर नहीं लेकर आना है तो इसका मतलब यह आपका रिलेशन बन गया फर्स्ट पार्ट का है ना सारे चीज़े क्लियर होना चाहिए क्योंकि 1, 2 है तो 2, 1 है, 2 ,1 है तो 1, 2 है और रिफ्लेक्सिव यह ऍहीं नहीं ना 3, 3 λ sociaux कुछ भी नहीं हो तब भी नहीं हो गा है अच्छा आ प्निका मतलब अगर तुम यहाँ पर 233 भी ले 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 तब भी क्या नहीं है यह रिफ्लेक्स नहीं क्योंकि यहां पर 1 1 2 2 2 भी नहीं नहीं है अच्छा ट्रांस्टिव इसलिए क्योंकि 1220 211 नहीं है यह बाकिया अगर होगा भी तो कोई दिक्कती लेकिन एक पेर तुमारा इसमें मौझूद होना चाहिए जैसे यह भी है वी है तो नहीं है तो तो जरूख देख पर रहा आप लगा अगर आप यह नहीं ले तब भी यह बन रहा है पहला और अगर यह आप लेंगे तब भी क्या बनेगा यह रिलेशन बन जाएगा चलिए सेकंड पार्ट देखते हैं इसके अंदर सेकंड पर्ट क्या है ट्रांजिटिव और ट्रांजिटिव और नीदर रिफ्लेक्सिव निदर रिफ्लेक्सिव नौर सिमेट्रिक अच्छा अब सब गुमागुमा के पूछेगा लेकर रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए लेकर रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए तो ट्रांजिटिव और यहां तक ले लूँ इसको तो जरा चेक करो तो है हो लेकिन तुम्हें यह बता रहा है कि सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए तो पहले सिमेट्रिक को चेक करते हैं तो मैं काम करता हूं 2-3 ले लेता हूँ क्या ले लेता हूँ 2-3 clear आप ज़रा सोचिए 2-3 लिया मैंने अगर तो देखो 1-2 है 2-3 है तो 1-3 होना चाहिए क्योंकि 1-3 नहीं होगा तो ये transit नहीं होगा तो अपने पास से और क्या ले लो 1-3 ले लो क्योंकि इससे बाहर नहीं जाएंगे अपके clear आप देखो 1-2 है 2-3 है तो 1-3 है clear और 2-1 है 1-3 है तो 2-3 है 2-3 है याप पर clear 2-2 है 2-3 है तो 2-3 है राइट आप देखो और यहाँ पे ले लो 1-3 है तो 3-3 से स्टार्ट होने वाला कोई यह सिमेंट्रिक नहीं हुआ clear अप यह reflexive भी नहीं है क्यों नहीं है यह reflexive पर इसका डबलेट होना चाहिए तो 1-1-2-2 तो है लेकिन इसमें 3-3 नहीं है है न मन में लडी़ फूडा हो तो यार पहले फटाक से बाइल एकन को दबा दें आगे बढ़ते हैं इसका अगला पार्ड लगा दें क्लियर रिफ्लैक से सिवेट्रेक ट्रांजिटेव की कंडिशन क्या होती है यह आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए तभी आप यह एक्सामपल बना सकते हैं रिलेशन क है है ना चले आगे बढ़ते हैं और देखिए आप नया सेजन आपका स्टार्ट होने वाला है 2025 का तो मैं रिकमेंट करूंगा कि आप पहले एंसे आट को अच्छे से लगाई जरूद नहीं कि आपको इतनी मूटी-मूटी किता में बगल मिलने के इधर उधर घूमने की जर है और सुंसानन नहीं है तो उसके लिए अपने को क्या करना नहीं उट को सब्सक्राइब करना है करना और भी आएकन को दबाना है एक है निकाय डूबलत होना चाहिए तो लेकलो वही है तब यह तो होगा 11 22 और 33 तो ही तो यह तो यह तीन हो है लेकिन उसने बोला चाहिए नहीं होना चाहिए तो हम एक काम करते हैं तो यहां थी टु लै ले ता हूं साथ मैं, क्या ले तो 3 टु, क्लियर, आप देखो, धिरी त्टी है, थिरी टु है, तो यह यह तहीं ट्रांजटिव बन जाएगा, लेकिन ट्रांजटिव नहीं बनना चाहिए, तो इसको अटाके कुछ और ले लो और ऐसा क्या ले लूँ मैं बताईए भई एक काम करता हूं यहाँ पर ट्रांसिटिव नहीं होना चाहिए लेकिन सिमिस्ट्रिक होना चाहिए क्या होना चाहिए सिमित्रिक तो इसमें से कोई पत्ति ऑफिए गाँ करते हैं यहाँ पर चलो यह यहां करणां तो मुझा यहां भी ही हथरा लहां है क्लिए और देखते हैं यह एक काम करते हैं ख्यूंस को सब्सक्राइब ले लेते हैं 31 तो देखो 33 ए 31 है तो 31 है यहाँ पर अब यह काम करता हूं इसके सार्थ लेता हूं 12 लेता हूं क्या लेता हूं 12 अब देखें 31 है और 13 है तो 32 होना चाहिए लेकिन 32 यहां पर नहीं है देखें इसमें एक और 1122 33 यह तो तुमारे पास थे पहले से अब इसमें जो बचे हुए थे वो मैंने 31 ले लिया और एक क्या ले लिया 12 ले लिया तो 31 12 तो 32 नहीं है यहां पर 32 बताओ है कहीं पर नहीं है 2-1 clear आप देखें 3-1 है 1-2 है तो 3-2 होना चाहिए तो 3-2 नहीं है यहाँ पर है ना बाकी का मैच करे या नहीं करे डिजन मेंटर एक आप कंडिशन बता दो चाहिए ठाइधा करें दोंगें आहीं होने कि अब अब ऐसे देखो 3-1 ए 1-3 तो 3-3 है यहाँ पर और 1-2 है तो 1-1 है यहाँ पर है ना और ट्रांजिटीव होना चाहिए रिफलेक्सिव एंड ट्रांजिटिव बट नॉट सिविट्रिक क्या नहीं होना चाहिए चली बताइए और रिफलेक्सिव होने इन सब के डबलेट भोना च्याहिए 1 1 है 2 2 है 3 3 है city ग्यार अब ट्रांसिटिव का मतलब यह है कि आपने अगर 2 3 लिया तो देखो 2 2 2 3 2 3 है यहां पर 2 3 3 3 2 3 है यहां पर clear और symmetric नहीं होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए symmetric तो देखो 1 1 का उल्टा 1 1 2 2 का उल्टा 2 2 3 3 3 3 3 2 3 2 नहीं है यहाँ पर अब ज़रा सोचो यहाँ पर reflexive लिए क्योंकि सबके double 8 है यहाँ पर transitive लिए क्योंकि 1 1 है तो 1 से start होने वाला नहीं तो बहुत ट्रांजिटिब है 2 2 है 23 है यहां पर 33 है 3 से start भी है reflexive भी है लेकिं symmetric क्यों नहीं है क्योंकि 2-3 का उल्टा 3-2 नहीं है यहाँ पर देखें कितना important है है ना चलिए आगे बड़े लास्ट पाट देखिए इसका फिफ्ट पाट देखने है और यह question जब तुमारे बिल्कुल समझ में आ जाए ना तो आप एक example अपने पास से थोड़ा बड़ा example ले लेना और खुद से बना कर देखना कि कहां पर हमसे mistake हो रही है relation बनाने में अब फिफ्ट पार्ट में हमारे पास symmetric होना चाहिए and transitive होना चाहिए क्या होना चाहिए but not reflexive reflexive नहीं होना चाहिए अब reflexive नहीं होना चाहिए कि सबके double 8 नहीं होना चाहिए सबके double 8 नहीं होना चाहिए है किसी एक के भी double 8 नहीं हो तब भी क्या होगा यह reflexive नहीं होगा clear अब देखिए transitive होने के लिए मैं ले लेता हूं 12 और 21 है तो 12 है 21 होना चाहिए है और 21 है 12 है तो 22 होना चाहिए सब्सक्राइब अब देखिए हैं सब्सक्राइब इसलिए 12 है तो 21 है तो 21 है तो 21 है तो 21 है और 21 है तो 21 हो गया बिल्कुल है यहां पर अब यह reflexive क्यों नहीं है क्योंकि हां पर थिरी थिरी नहीं थिरी थिरी प्चलियर अब यह कैसा हो गया ट्रांसिteam b paved mi वह गया लेकिन reflexive नहीं है यह IU तो इस तरह से आप ब बता आँ मैं आत इसको रच्ट पुन मारनना क्योंकि यह टीचर के बस Martin नहीं रटा बारने के यह तो तभी आप कर सकते हैं जब आपको चाहिए कि रफ्लेक्सिव क्या होता है सीमेट्रिक क्या होता है तो मैं चाहूंगा कि आपको इसको इंडेपेंडेंट्ली खुद से करें उसके बाद मैच कर ले ब cheap nogle हो गयाग sitten होने का मतलब है कि इसके उल्टे होना हो गया बनदेफ होगया डूहाने तो सच्फ होगया अब डूहानसे आप से सफिंद्थ होना चाहिए हम्हेक सिवर्णने में में चाहिए फ्लाक्सिफ क्यों नहीं है क्योंकि यहां पर one one तो है two two भी है लेकिन three three नहीं है clear तो ये question आपका complete हो गया तो बने रहें channel के साथ channel को subscribe करें मिलते हैं next video में thank you